नमस्कार आदा, स्वागत है आप सभी का चैनल टेक मस्ती पर दोस्तों कई लोग बहुत ही छोटी उम्र में काफी समझदार हो जाते हैं और अपनी जिम्मेदारी को समझ कर उसे निभाने की पूरी कोशिश करते हैं क्योंकि वह जानते हैं कि कुछ बदलाव लाना है तो दूसरों पर जिम्मेदारी नहीं दे सकते इसके लिए खुद को काम करना होगा ऐसी सोच रखने वाले लोग जिन्दगी में हमेशा कामियाब होते हैं एक ऐसी ही व्यक्ति के बारे में आज हम आपको बतानी जा रही हैं जिसने अपने परिवार को संभालने के लिए बहुत ही कमरूम्र में काम करना शुरू कर दिया था उस इंसान ने ना केवल अभीने के छेत्र में पहचान बनाई बलकि राजनीती में भी अपनी काबिलियत पर बड़ी उपलब्धी हासिल की जिस व्यक्ति के बारे में यहां पर बताया जा रहा है वे आज हमारी देश की कपड़ा मंतरी है देश की कपड़ा मंतरी का नाम लेने पर अब आप जान ही गए होंगे कि यहां पर किसकी बात हो रही है हम बात करें हैं देश की कपड़ा मंतरी अस्मृती इरानी की उनके बारे में बताने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ ही बेल आइकॉन को भी दबा लें ताकि माया नगरी से जुड़ी हर बड़ी खबर आपको मिलती रहे स्मृती इरानी का जन दिल्ली में एक मध्यम वर्ग परिवार में तेहिस मार्च 1976 में हुआ उनके पिताजी पंजाबी और मा बंगाली हैं उन्हें दो बेहने हैं और स्मृती इरानी सबसे बड़ी है अपना परिवार चलाने के लिए उन्होंने दस की पढ़ाई के बाद ही काम करना शुरू कर दिया था स्मृती ने 2001 में अपने बच्पन के दोस्त जुबिन इरानी से विवाग किया था जो भी निरानी एक वेपारी है और स्मृती के साथ उनकी ये दूसरी शाधी है महीं शाधी से इन दोनों के दो बच्चे हैं एक लड़का और एक लड़की लड़के का नाम जोहर है जबकि लड़की का नाम जोईश है स्मिर्टी एरानी ग्लेमर की दुनिया से काफी प्रभावित हुई थी और उसके बाद उन्होंने फैसला किया कि उन्हें आगे बढ़ना है मध्यमवर्ग से उन्हें चुटकारा पाना है 1998 में उन्होंने फैसला लिया कि उन्हें Miss India प्रतियोगिता में हिस्सा लेना है लेकिन वैं अंतिम मुकाबले में पहुच ही नहीं पाई आखिरकार उन्होंने मुंबाई में जाकर एक नया करियर की शिरुवार्थ करने का फैसला लिया खुद के जरूरोतों के पूरा करने के लिए उन्होंने मैकडोनल्स में वेट्रेस और क्लीनर के पत पर भी काम किया था वैं शुरू में सोंद्रे उत्पात का प्रचार करती थी उसके लिए उन्हें रोजाना 200 रुपए मिलते थे लेकिन उनके नसीब में कुछ और ही लिखा था स्मिर्थी एरानी को करियर में काम्यावी तक पहुचने के लिए बड़ी तकलीफों का सामना करना पड़ा तब जाकर उन्हें एक बार उहुलालाला का एपिसोड को होस्ट करने का मौका मिला उशो में उन्हें मशूर अभिनेत्री, नीलम, कोठारी की जगह पर काम करने का मौका मिला था उसके बाद उन्हें कभी पीछे मुड़ कर देखा ही नहीं साथ यशो को करने के बाद वै काफी मशूर हो चुकी थी और खास तोर पर मशूर निर्माता एकता कपूर भी उनके अभिने से काफी प्रभावित हो चुकी थी उसके बाद उन्हें स्टार प्लस पर क्योंकि सास भी कभी बहु थी जैसे सूपर हिट टीवी शो में काम करने का मौका मिला इस नाटक में स्मिर्थी ने तुलसी नाम की महिला का किरदार निभाया था ये नाटक लोगों द्वारा बेहत पसंद किया गया था ये नाटक 3 जुलाई 2000 से 6 नमंबर 2008 तक चला था वही क्योंकि सास भी कभी बहु थी नाटक के अलावा स्मिर्थी रानी ने और भी कई सारे नाटकों में अपना भी ने दिखाया है जैसे क्या हाथ साब क्या हकीकत रामायन मेरे अपने और इत्यादी इतना ही नहीं उन्होंने बंगाली, हिंदी और तेल गुभाशा की कुछ फिल्मों में भी काम किया है स्मिर्थी ने कई सारे रंगमल्च में कारे किया है उसके बार स्मिर्थी रानी बहुत ही मशुहूर हो गई और सभी लोग उन्हें पहचानने लगे थे उस सीरियल में तुलसी का किरदा निभाने के लिए स्मिर्थी रानी को कई सारे पुरुसकार भी मिले सीरियल में काम करने के अलावा उन्होंने उनकी कमपनी उग्राई एंटर्टेर्मेंट के माध्यम से कई सारे शो किये उन्होंने 2008 में यह है जलवा जैसे डांश रियालेटी शो को भी होस्ट किया था सब टीवी पर एक moneyband.com 2009 से 2010 तक नाम की comedy सीरियल आती थी सीरियल के माध्यम से उन्होंने यह भी साबित कर दिया कि वह एक अच्छी comedian का भी किरदार निभा सकती है स्मर्थी रानी बंगाली फिल्म में भी काम कर चुकी है धीरे धीरे स्मर्थी रानी राजनीती में आने लगी और उनकी मा जनसंके सरस से बनी और उनके दादा RSS के स्वयम सेवक थे 2003 में ही स्मर्थी रानी ने भारती जंता पार्टी में प्रवेश किया था उसके कुछ सालो बाधी स्मर्थी रानी महराष्टर युवासंकी उपाध्यक्ष बन गई 2004 के आम चुनाव में उन्होंने चान्वी चोक निर्वाचन छेतर से चुनाव लड़े थे लेकिन उस चुनाव को लड़ने के लिए उन्होंने कड़ी मेहनत की इसलिए चुनाव में हार का सामना करने के बाद भी स्मिर्थी रानी को केंद्रे समिथी का कारे-कारी सदश्य बनाया गया धेरे-धेरे स्मिर्थी रानी आगे बढ़ती चली गई कुछ समय बाद ही उन्हें पार्थी जिन्ता पार्टी का राश्ट्रे सचीव बना दिया गया और 2010 में पार्टी के महिला संकाव अध्यक्ष चुना गया उनके पार्टी के प्रती स्मर्पन और नेत्रित को देखकर बीजे पीनियों ने 2014 के आम चुनाओं में राहुल गांधी के खिलाफ लड़ने के लिए टिकेट दिया था उन्होंने उत्तर परदेश के मेटी से राहुल गांधी के खिलाफ चुनाओं लड़ा था लेकिन उस चुनाओं में स्मर्थी रानी को हार का सामना करना पड़ा मगर पहो उस चुनाओं में काफी कम वोटों से हार गई थी कुछ साल के बाद मंतरी मंडल में कुछ बदलाव किये गए और 5 जुलाई को स्मिर्थी रानी को कपड़ा मंतराले की जिम्मेदारी सौपी गए आपको बता दो कि स्मिर्थी रानी को क्योंकि सास भी कभी बहु थी सीरियल में तुलसी का किरदार निभाने के लिए लगातार चार सालों तक इंडियन टेलिविजन अकेडमी अवोड दिये गए 2001, 2002, 2003 और 2004 सालों के लिए उन्हें यह पुरुसकार दिया गया था यही अकेडमी पुरुसकार उन्हें 2010 में भी दिया गया उन्हें 2005 में Great Women Achievers Award से भी सम्मानित किया जा चुका है गर्व इंडियन टीवी अवोड ने भी उन्हें 2014 में Best TV Personality of the Decade Award से सम्मानित किया है यह तो थी स्मिर्ती रानी के जीवन की कहानी जहां उन्हें बहुत ही संघर्ष करना पड़ा स्मिर्ती रानी केवल देश की मंत्री ही नहीं बलकि इससे पहले उन्हें TV पर भी बतोर अभी नेतरी के रूप में काम किया है उन्होंने अपने जीवन के दोनों किरदार बक्खू भी निभाई मैं और भी ऐसी बड़ी पस्नालिटी से जुड़ी खबरे लाती रहूंगी लेकिन तब तक आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अगली बार किसके जीवन के बारे में जानना चाहते हैं ये भी जरूर लिखें धन्यवाब